हाय स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल ABPN EDUCATION पर। तो आइए आज हम लोग अध्ययन करने वाले हैं बारहवें अध्याय का। हमारा बारहवां अध्याय है हमारे राष्ट्रीय प्रतीक, ठीक है, आवर नेशनल सिंबल्स। हमें, अ, हमारे देश के कौन-कौन से राष्ट्रीय प्रतीक है जिससे हमारे देश की एक अलग पहचान है, इसी के बारे में हम लोग इस वीडियो में अध्ययन करेंगे। तो हम लोग राष्ट्रीय प्रतीक में क्या-क्या पढ़ने वाले हैं, तो देखिए हम लोग पढ़ेंगे ध्वज के बारे में, हमारे देश का ध्वज कैसा है, चिन्ह के बारे में, हमारा राष्ट्रीय चिन्ह कैसा है, पशु के बारे में, राष्ट्रीय पशु कैसा है, पक्षी, पुष्प, गीत और गान। हमारे देश के, अ, अलग दिखने के लिए जो अलग इसमें सिंबल्स का प्रयोग किया गया है, ध्वज अलग है, चिन्ह अलग है, पशु अलग है, पक्षी अलग है, पुष्प अलग है, गीत और गान भी अलग-अलग है। इसी के बारे में हम लोग इस वीडियो में पढ़ेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग ध्वज के बारे में जानेंगे। तो देखिए हमारा राष्ट्रीय ध्वज, हमारा राष्ट्रीय ध्वज क्या है? तिरंगा। जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख रहे होंगे ये हमारा राष्ट्रीय ध्वज है, इसका नाम है तिरंगा। सबसे ऊपर देखिए में क्या है कि तीन रंगों की पट्टियाँ हैं। यहाँ पर आप तीन रंग की पट्टियाँ देख रहे होंगे, ठीक है। सबसे ऊपर किस रंग का है? तो यह केसरिया रंग का है। तो ये केसरिया रंग का सबसे ऊपर है। मध्य की बात करें तो आप सफेद रंग का देख रहे होंगे और सबसे नीचे की बात करें तो आप हरे रंग का देख रहे होंगे। अब आप यह सोच रहे होंगे कि हमारे देश में जो, अ, हमारे देश का जो राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा है, इसमें जो तीन रंगों का प्रयोग किया गया है, इसके जगह पर और दूसरा रंग का प्रयोग क्यों नहीं किया गया? हो सकता था ना, पीला हो सकता था, है ना, ब्लू हो सकता था, और भी कलर हो सकता था, लेकिन केसरिया और ये सफेद और फिर नीचे हरा का ही प्रयोग क्यों किया गया है? तो देखिए ये जो केसरिया रंग है यह हमें साहस और बलिदान के बारे में बताता है। सफेद रंग जो है यह हमें सत्य और शुद्धता के बारे में बताता है, ठीक है। और ये जो हरा रंग है यह हमारे, अ, समृद्धता के बारे में बताता है, ठीक है। तो हम लोग देखें कि इसके पीछे कुछ कारण है, है ना। क्या देखें, केसरिया रंग क्यों है यहाँ पर? तो यह हमें किस चीज के बारे में बताता है? साहस किस प्रकार से होना चाहिए और बलिदान के बारे में। सत्य हमें हमेशा बोलना चाहिए, अ, शुद्ध रूप में हमेशा रहना चाहिए, तो सत्य और शुद्धता के बारे में सफेद बताता है। आप लोग देखे होंगे माता सरस्वती का जो वस्त्र होता है वो भी किस कलर का होता है? सफेद ही होता है, है ना। उस प्रकार से, अ, सबसे नीचे की बात करें तो सबसे नीचे किस प्रकार का है? हरा रंग है, जो कि हमें क्या बताता है? समृद्धता के बारे में बताता है, है ना।
सफेद पट्टी के मध्य में आपको नीले रंग का एक चक्र दिखाई दे रहा होगा। इस चक्र की बात करें तो यह चक्र हमें यह बताता है कि हमें निरंतर गतिशीलता होना चाहिए हमारे अंदर, हमें रुकना नहीं चाहिए, हमें हमेशा जो है अपने गति से आगे की तरफ बढ़ते रहना चाहिए। ठीक है, बात करें और इस चक्र की विशेषता के बारे में तो इस चक्र में टोटल जो है 24 तिलियां होती है। एग्जाम में प्रश्न आते हैं, बताइए तिरंगे में जो चक्र होता है उस चक्र में कुल कितनी तिलियां होती है? तो इसमें होती है टोटल 24 तिलियां। और चक्र की बात करें तो इस चक्र को हम लोग अशोक चक्र या धर्म चक्र भी कहते हैं। याद रखिएगा, ये जो चक्र है सफेद वाले पट्टी के मध्य में जो आपको नीले कलर का चक्र दिखाई दे रहा है, इस चक्र को हम लोग अशोक चक्र के नाम से भी जानते हैं और साथ ही साथ धर्म चक्र के नाम से भी जानते हैं। चलिए अब बात करते हैं तीनों रंग की पट्टियों के बारे में। तो ये तीनों रंगों की जो पट्टियां हैं उसकी लंबाई और चौड़ाई जो है वो आपस में समान है, ठीक है। और उसका एक अनुपात दिया हुआ है, अनुपात उसका होता है तीन अनुपात दो, यानी कि लंबाई अगर तीन है तो चौड़ाई कितना होगा, चौड़ाई दो होगा। ये हो गया थ्री रेशियो टू का अनुपात था। हम लोग राष्ट्रीय ध्वज के बारे में देखिए, हमारा राष्ट्रीय ध्वज का नाम क्या है, किस प्रकार के इसमें रंग हैं, उसका जो रंग इसमें भरा हुआ है वह रंग ही क्यों इस प्रमेय है, है ना, उसके बारे में हम लोग देखें अच्छी तरह से कि आखिर इसी रंग का प्रयोग क्यों किया गया है। फिर इसके बीच में एक चक्र बना हुआ है, उस चक्र की विशेषता के बारे में हम लोग देखें। तो हम लोग अभी तक राष्ट्रीय ध्वज के बारे में देखिए। चलिए हम लोग आगे चलते हैं। अब बात करते हैं राष्ट्रीय चिन्ह के बारे में। तो देखिए हमारा राष्ट्रीय चिन्ह में क्या है, चार सिंह हैं। यहाँ पर आपको सिंह दिखाई दे रहे हैं, टोटल चार सिंह हैं और इनका जो मुख है वह एक दूसरे के विपरीत दिशा में है। आप देख रहे हैं इन सभी का मुंह जो है वह एक दूसरे के विपरीत दिशा में यहाँ पर है और चिन्ह के आधार पर जो है यह अशोक चक्र का निर्माण किया गया है। चक्र के एक ओर घोड़ा तथा दूसरी ओर बैल है। एक तरफ आपको घोड़ा दिखाई दे रहा होगा और एक तरफ जो है आपको यहाँ पर बैल दिखाई देगा, ठीक है। और अगर राष्ट्रीय लक्ष्य की बात करें, हमारा राष्ट्रीय लक्ष्य क्या है, तो हमारा राष्ट्रीय लक्ष्य होता है सत्यमेव जयते, जो कि इस चिन्ह के नीचे जो है लिखा हुआ होता है सत्यमेव जयते। तो हम लोग देखें राष्ट्रीय चिन्ह के बारे में कि हमारे राष्ट्रीय चिन्ह में जो है चार सिंह होते हैं, उनके जो मुख होते हैं वे सभी एक दूसरे के विपरीत दिशा में होते हैं और चिन्ह के आधार पर अशोक चक्र बना हुआ है। चक्र के एक ओर घोड़ा तो दूसरी ओर क्या होगा, बैल होगा। फिर देखें कि हमारा राष्ट्रीय लक्ष्य क्या है, तो हमारा राष्ट्रीय लक्ष्य है सत्यमेव जयते, और यह जो है इस चिन्ह के नीचे जो है वह लिखा हुआ है। तो हम लोग अभी तक अपने राष्ट्रीय ध्वज के बारे में देखे, राष्ट्रीय चिन्ह के बारे में देखे। चलिए अब बात करते हैं राष्ट्रीय पशु के बारे में। तो हमारा राष्ट्रीय पशु है बाघ। जैसा कि आप लोग तस्वीर में यहाँ पर देख रहे होंगे, हमारा राष्ट्रीय पशु क्या है? हमारा राष्ट्रीय पशु है बाघ। चलिए बात करते हैं राष्ट्रीय पक्षी की। हमारा राष्ट्रीय पक्षी क्या है? तो हमारा राष्ट्रीय पक्षी है मोर। कितना सुंदर लग रहा है, है ना, कितना सुंदर पक्षी है। ये हमारा राष्ट्रीय पक्षी है जिसका नाम क्या है? मोर है। चलिए अब आगे बात करते हैं राष्ट्रीय पुष्प के बारे में। राष्ट्रीय पुष्प हमारा क्या है? तो हमारा राष्ट्रीय पुष्प है कमल का फूल। जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख रहे होंगे कमल के फूल का तस्वीर। कमल का फूल इस प्रकार से होता है। आपको पता है कि कमल का जो फूल है वह कीचड़ में खिलता है, ठीक है। और यह जो कमल का फूल है यह हमारा राष्ट्रीय पुष्प है। कीचड़ में तो खिलता ही है, कीचड़ में खिलने के साथ ही साथ इसको कितना महत्व दिया गया है, ठीक है। तो ये हमारा राष्ट्रीय पुष्प होता है कमल का फूल। चलिए अब आगे बात करते हैं राष्ट्रीय गीत के बारे में। तो हमारा राष्ट्रीय गीत है वंदे मातरम। यहाँ पर राष्ट्रीय गीत को लिखा गया है। अगर आप सभी को याद नहीं है तो इसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए और फिर इसको आप अच्छी तरह से याद कर लीजिए। अच्छा, बात करते हैं इसको लिखा किसने था, इसकी रचना किसने की। तो इस राष्ट्रीय गीत की रचना किए थे कौन? बंकिम चंद्र चटर्जी। और इसके गाने का जो है, इस गीत को गाने का एक निश्चित समय है और वह निश्चित समय कितना है? पैंसठ सेकेंड। याद रखिएगा, जो हमारा सत्य में वंदे मातरम जो हमारा राष्ट्रीय गीत है, इसको गाने का निश्चित समय कितना है? पैंसठ सेकेंड। और इसकी रचना किसने की है? इसकी रचना किए हैं बंकिम चंद्र चटर्जी। चलिए आगे बात करते हैं राष्ट्रीय गान के बारे में। तो हमारा राष्ट्रीय गान है जन गण मन। यहाँ पर जो है जन गण मन लिखा हुआ है। यदि आप लोग को राष्ट्रीय गान अगर अच्छी तरह से अभी तक नहीं याद हो पाया है तो इसका भी आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए और फिर इस राष्ट्रीय गान को जो है आप अच्छी तरह से याद कर लीजिए। चलिए अब बात करते हैं इसको किसने लिखा। तो इसको लिखने वाले हैं रविंद्रनाथ टैगोर। इसकी रचना किसने की है? इसकी रचना की है रविंद्रनाथ टैगोर ने। और इसको गाने का एक निश्चित समय है और वह निश्चित समय कितना है? बावन सेकेंड। ठीक है, तो हम लोग देखें राष्ट्रीय गीत को गाने का समय पैंसठ सेकेंड और राष्ट्रीय गान को गाने का समय बावन सेकेंड। ये सब कुछ महत्वपूर्ण तथ्य है, इन सभी को आप लोग याद कर लीजिएगा। और इनकी रचना किसने की ये भी एग्जाम में बार-बार पूछे जाते हैं, तो इन सभी को आप लोग जो है अच्छी तरह से याद कर लीजिएगा। तो इस वीडियो में हम लोग हमारे देश के जो राष्ट्रीय प्रतीक हैं इसके बारे में हम लोग देखें। हमारा राष्ट्रीय ध्वज क्या है, राष्ट्रीय चिन्ह क्या है, पशु क्या है, राष्ट्रीय पक्षी राष्ट्रीय कौन से हैं, इस तरह से राष्ट्रीय गीत कौन है, राष्ट्रीय गान क्या है हमारे देश का, इन सभी के बारे में हम लोग जानने का कोशिश किए। तो इस वीडियो में बस इतना ही, धन्यवाद।